Haryana State से रिलेटेड जितने सारे इन्फॉर्मेशन हैं हम लोग इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। देखते हैं कि कितना हम लोग कवर कर पाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि हरियाणा का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो हरियाणा का फॉर्मेशन जो होता है रिकमेंडेशन करते हैं सरदार हुकुम सिंह पार्लियामेंट्री कमेटी के द्वारा। सरदार हुकुम सिंह पार्लियामेंट्री कमेटी जो है, the formation of this committee was announced in parliament on twenty third September 1965 को। ट्वेंटी थर्ड सितंबर 1965 को पार्लियामेंट में अनाउंस होता है कि सरदार हुकुम सिंह पार्लियामेंट्री कमेटी बनी है और इसके बाद अप्रैल 1966 में इंडियन गवर्नमेंट सेटअप करती है justice J C Shah commission, जिसे ऑफिशियली पंजाब बाउंड्री कमीशन के नाम से जानते हैं। और justice J C Shah commission अप्रैल 1966 में बैठी ही थी, यानी कि फॉर्म हुई थी, और यह अपना रिपोर्ट जो है सबमिट करती है सरकार को 31 मई 1966 को। जेसी शाह कमीशन में तीन मेंबर्स थे, एक चेयरमैन जो कि खुद जेसी शाह थे और इन्हीं के नाम पर पॉपुलरली इसे जेसी शाह कमीशन कहते हैं, लेकिन ऑफिशियली इस कमीशन का नाम जेसी शाह नहीं है, वो है पंजाब बाउंड्री कमीशन। तो पंजाब बाउंड्री कमीशन से कंफ्यूज नहीं होना है। पंजाब बाउंड्री कमीशन की जो रिपोर्ट है वो 31 मई 1966 को गवर्नमेंट को दी गई थी। और हम लोगों ने देखा कि जेसी शाह कमीशन में तीन मेंबर्स थे, पहला चेयरमैन जो कि जेसी शाह स्वयं थे और दो अदर मेंबर्स जिसमें कि एस दत्त और एम एम फिलिप थे, और इस कमीशन के जो सेक्रेटरी थे वो वाई डी देसाई थे। तो यह अपना दो पॉइंट हुआ, सरदार हुकुम सिंह पार्लियामेंट्री कमेटी जो कि 23 सितंबर 1965 को फॉर्म्ड हुआ था, और दूसरा है जेसी शाह कमीशन जिसे पंजाब बाउंड्री कमीशन कहते हैं। इसने अपना जो रिपोर्ट है 31 मई 1966 को दिया और इसके चेयरमैन जेसी शाह थे और दो members S Dattu and M M Philip और secretary Y D Desai. Next, और ये सारी चीज़ें करने के बाद फाइनली हमारा हरियाणा जो है फर्स्ट नवंबर 1966 को भारत का सत्रहवां स्टेट के रूप में, फुल फ्लेज्ड स्टेट के रूप में पंजाब से अलग हो जाता है और हमें एरिया मिलती है चौवालीस हज़ार दो सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर। और यह जो एरिया है पूरे भारत का 1.34% था। और हम लोग जानते हैं कि भारत का जो एरिया है वो thirty two lakhs eighty seven thousand two hundred sixty three kilometre square है। और यह जो एरिया के अकॉर्डिंग जो है अपना हरियाणा वो भारत में इक्कीसवां स्थान रखता है। जैसे एरिया के हिसाब से सबसे पहला जो है वो राजस्थान के पास है एरिया, सेकेंड पे मध्य प्रदेश के पास है, थर्ड महाराष्ट्र के पास है और फोर्थ यूपी के पास है। उसी तरह से हमारा जो ये एरिया है चौवालीस हज़ार दो सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर, यह भारत का इक्कीसवां स्टेट कहलाएगा यदि हम लोग एरिया के हिसाब से इसे मेजर करें तो। और जो हमारा हरियाणा था वो स्टेट क्रम में सत्रहवां नंबर का स्टेट बना था फुल फ्लेज्ड फर्स्ट नवंबर 1966 को।
तीन इंफॉर्मेशन हो गए। अब हम लोग देखते हैं फर्स्ट नवंबर 1966 को आ आते हैं। तब हमारे हरियाणा में सात डिस्ट्रिक्ट हुआ करते थे। फर्स्ट नवंबर 1966 को जब अपना हरियाणा पंजाब से अलग हुआ था, तब हमारे पास सात डिस्ट्रिक्ट्स थे। ऐसे इसको याद करते हैं, जी एच ए आर घर, जे के एम घर, जे के में या एम कह सकते हैं। तो G for Gurugram, H for Hisar, A for Ambala, R for Rohtak, J for Jind, K for Karnal, M for Mahendragarh, ये सेवन डिस्ट्रिक्ट्स थे। अब इससे क्या होता है कि अलग-अलग फिर डिस्ट्रिक्ट बनेंगे और बाद में हम लोग देखेंगे कि प्रेजेंट में 2021 में हमारे पास कितने डिस्ट्रिक्ट हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने देखा कि फर्स्ट नवंबर 1966 को हमारे पास सेवन डिस्ट्रिक्ट्स थे, गुरुग्राम, हिसार, अंबाला, रोहतक, जींद, करनाल एंड महेंद्रगढ़। सबसे पहला बाइफर्केशन होता है 22 दिसंबर 1972 को। हमारे पास दो डिस्ट्रिक्ट निकल के आते हैं हिसार से, भिवानी एंड सोनीपत। अब हमारे पास नौ डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे, भिवानी सोनीपत, ये डेट देखते रहिए, मैं बता रहा हूँ। फिर करनाल से कुरुक्षेत्र निकलता है ट्वेंटी थर्ड जनवरी 1973 को। फिर 26 अगस्त 1975 को सिरसा बनता है और आज प्रेजेंट में हमारा जो सिरसा है वो सबसे लार्जेस्ट एरिया रखता है, जिसका कि एरिया चार, चार हजार दो सौ सतहत्तर किलोमीटर स्क्वायर है। और 15 अगस्त 1979 को फरीदाबाद निकलता है और एरिया में फरीदाबाद सबसे स्मॉलेस्ट है और मोस्ट पॉपुलेटेड जो डिस्ट्रिक्ट है अपना वो फरीदाबाद है। तो अभी तक हम लोगों ने देखा कि सिरसा जो है लार्जेस्ट एरिया रखता है, फरीदाबाद सबसे कम एरिया है फरीदाबाद के पास। फर्स्ट नवंबर 1989 को कैथल, रिवारी, यमुनानगर और पानीपत चार डिस्ट्रिक्ट बनते हैं। पानीपत फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में जुड़ जाता है, लेकिन फिर उन्नीस सौ बानवे में हट जाता है। सो ये इसका क्रम है, कैथल, रिवारी, यमुनानगर और पानीपत। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इंफॉर्मेशन। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को पंचकूला निकलता है। कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है पंचकूला के बारे में कि पंचकूला का फॉर्मेशन कब हुआ था, तो 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे। 15 जुलाई उन्नीस सौ संतानवे को फतेहाबाद झज्जर, जिसे शहीदों का जिला कहा जाता है, झज्जर जो है अपना, तो 15 अगस्त उन्नीस सौ संतानवे को झज्जर निकलता है। 4 अप्रैल 2005 को मेवात, या जिसे नूह फेमसली भी कहते हैं और इसे सत्यमेव पूर्व भी कहते हैं, सो 4 अप्रैल 2005 को आता है। 2008 में पलवल आता है और चरखी दादरी जो है अपना 22वां जिला है। इसमें थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए, यदि 16 नवंबर 2016 है ऑप्शन में, 1 दिसंबर 2016 है, 4 दिसंबर 2016 है और चौथा ऑप्शन कोई और है, तो हमारा जो फर्स्ट चॉइस होगा वो 16 नवंबर 2016 को होगा। वैसे ये तीनों डेट जो है सही है, कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जो सबसे पहला चॉइस होना चाहिए हमारा चरखी दादरी को सिलेक्ट करने में कि चरखी दादरी अपना कब आ, मतलब कि फॉर्म्ड हुआ था, तो वो 16 नवंबर 2016 को हुआ था। और हमारा जो सेकेंड चॉइस होगा वो फर्स्ट दिसंबर 2016 और थर्ड चॉइस जो होगा 4 दिसंबर 2016। और मान लीजिए कि ये दोनों नहीं है, केवल 16 नवंबर 2016 है, तो 16 नवंबर 2016 चूज कर लेंगे। मान लेते हैं कि क्वेश्चन में जो ऑप्शन है 16 नवंबर 2016 को नहीं दिया है, फर्स्ट दिसंबर 2016 दिया है, तो सबसे पहले कुछ क्वेश्चन नहीं करना है, फर्स्ट दिसंबर 2016 को ही कंसीडर कर लेना है। तो ये इसके बारे में कॉन्सेप्ट है। चरखी दादरी के बारे में ज़्यादा इसमें हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। I hope so कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग आ जाते हैं 2021 में। हमने 1966 से स्टार्ट किया था, अभी 2021 में हम लोग आ गए। अभी हरियाणा में हमने हरियाणा के जो 22 डिस्ट्रिक्ट हैं अपने 6 डिवीजन कर रखे हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन जिसको कहते हैं। पहला है अंबाला, फरीदाबाद, गुरुग्राम, हिसार, रोहतक एंड करनाल। ये हमारे पास 6 डिवीजन है। अंबाला में 4 डिस्ट्रिक्ट हैं, अंबाला, कुरुक्षेत्र, पंचकूला, यमुनानगर। फरीदाबाद में 3 डिस्ट्रिक्ट हैं, फरीदाबाद, नूह, पलवल। गुरुग्राम में 3 डिस्ट्रिक्ट हैं, गुरुग्राम, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़। हिसार में 4 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, हिसार, फतेहाबाद, जींद एंड सिरसा। रोहतक में 5 डिस्ट्रिक्ट हैं, रोहतक, झज्जर, सोनीपत, भिवानी, चरखी दादरी। रोहतक में 5 डिस्ट्रिक्ट हैं, फिर से देख लेते हैं, रोहतक, झज्जर, सोनीपत, भिवानी एंड चरखी दादरी। और करनाल में करनाल, पानीपत और कैथल, 3 डिस्ट्रिक्ट हैं। तो क्वेश्चन ये उठता है कि सबसे ज्यादा किस डिवीजन में डिस्ट्रिक्ट है? सो अनडाउटली रोहतक 5 डिस्ट्रिक्ट है, ये हम लोग कंसीडर कर सकते हैं। कई बार ये क्वेश्चन इस तरह से पूछे जाते हैं। तो हमारे 6 डिवीजन है 22 जिले के। जैसे जैसे मैं बता रहा हूं आप इसको नोट डाउन करते रहेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा, क्योंकि मैं डिटेल्स में करने की कोशिश कर रहा हूं। जितने सारे इन्फॉर्मेशन है एग्जाम के लिए उस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। अब हम लोग आ जाते हैं अपने हरियाणा में कि हमारा हरियाणा जो है 44,212 किलोमीटर स्क्वायर एरिया रखता है। और ये कुछ अपना हरियाणा का मैप इस तरह से दिखेगा। देखिए सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हरियाणा का जो हमारा लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड जो होता है ईस्ट वेस्ट होता है, और लेटीट्यूड जो होता है वो नॉर्थ साउथ होता है या साउथ नॉर्थ होता है, यानी कि ऊपर से नीचे जो जाते हैं इसको लेटीट्यूड कहते हैं, जो ऊपर जाएगा लेटीट्यूड कहते हैं, और इधर से जो होता है ना नौ, ये ईस्ट वेस्ट वाला, इसे लॉन्गिट्यूड कहते हैं। तो देखिए हमारा जो है लेटीट्यूड ये होगा 30 डिग्री 35 मिनट नॉर्थ में है, जो कि सबसे जो अपना नॉर्थ में है वो सदपुर जो है पंचकूला में जगह है, और साउथ में जो सबसे नीचे है अपना दोहा मेवात में होगा, यानी कि जो मेवात या नूह जो जिला है अपना वो सबसे साउथ में है, 27 डिग्री 39 मिनट नॉर्थ में इसका लेटीट्यूड होगा। और ये लॉन्गिट्यूड अब हम लोग देखते हैं, लॉन्गिट्यूड जो है सिरसा में पड़ता है, चौटाला विलेज जो है 74 डिग्री 28 मिनट ईस्ट, ये डिग्री का साइन है और ये मिनट का साइन है ईस्ट। और जो अपना ईस्ट वाला पूरा साइड है, ये तो वेस्ट वाला साइड हो गया। यदि हम हरियाणा को यहाँ पर हम लोग खड़े हो जाएं बीच में तो ये ईस्ट, ये वेस्ट, ऊपर नॉर्थ, नीचे साउथ। तो कालेश्वर जो है यमुनानगर में पड़ता है, सतहत्तर डिग्री थर्टी सिक्स मिनट ईस्ट में पड़ेगा वो। तो ये अपना कुछ लेटीट्यूडनल एक्सटेंट और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट हुआ। लॉन्गिट्यूडनल मैं फिर से बता रहा हूँ, जो नॉर्थ टू साउथ होते हैं इसे लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट कहते हैं, और लेटीट्यूडनल जो एक्सटेंट होता है वो ईस्ट टू वेस्ट होता है, इस तरह से जो होता है। तो अभी जो हमारा भारत का जो लॉन्गिट्यूडनल है जिससे कि हम लोग अपना टाइम मेजर करते हैं, वो है बिरासी, बिरासी degree and half minute, half minute east में ये पड़ता है। तो सिंपल सी बात है, हमारा तो हरियाणा सतहत्तर डिग्री थर्टी सिक्स मिनट ईस्ट पर खत्म होता है, तो बिरासी कुछ यहाँ दिखेगा। तो बस ये समझना था। अब हम लोग देखते हैं कि हरियाणा के जो इम्पोर्टेंट जो साइन है उस पर हम लोग बात करते हैं, पहचान जिसको कहते हैं। ब्लैक बक जो है अपना, यानी कि काला जो हिरण है वो हमारा मेमल है, यानी कि हमने स्टेट एनिमल घोषित किसको कर रखा है, ब्लैक बक को, जिसे एंटीलोप कैरविका प्रा भी कहते हैं। और यह लिस्ट कंसर्न में है, जो रेड डेटा बुक पब्लिश्ड होती है जिसमें कि एनिमल्स और प्लांट्स के बारे में कहा जाता है, सॉरी एनिमल्स और बर्ड्स के बारे में उसमें कहा जाता है जनरली कि वो लिस्ट कंसर्न है या इसी तरह से वो एक्सटिंक्ट हो गए हैं उनके बारे में दिया जाता है, या क्रिटिकली वो डेंजर्ड हैं। सो, इसका साइंटिफिक नाम भी हमें याद रखना होता है। ब्लैक बक जो है एंटीलोप कर्बी, कर्बी कापरा इसको कहते हैं। बर्ड जो है अपना काला तीतर है, ये भी लिस्ट, लिस्ट कंसर्न है रेड डेटा बुक के अकॉर्डिंग, जिसे ब्लैक फ्रैंकोलिन भी कहते हैं या फ्रैंकोलिन लिंकस फ्रैंकोलिनकस, यह इसका साइंटिफिक नेम हो गया। फ्लावर में लोटस कमल है, निलुम्बो न्यूसीफेरा, साइंटिफिक नेम भी याद करना होगा, पूछ देता है कभी कभी, चूंकि ये जो एसएससी वगैरह एग्जामिनेशन में होंगे उस तरह के एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ट्री जो है अपना पीपल है जिसको फिकस रिलीजियोसा कहते हैं। एसडीआई रैंक में अभी जो हरियाणा का रैंक है वो इलेवेंथ है, इकोनॉमिक में थर्टींथ लार्जेस्ट इन इंडिया है, और पर कैपिटा इनकम जो है हमारा लगभग दो लाख चालीस हजार है और यह इंडिया में फिफ्थ है। और सबसे ज़्यादा जो पर कैपिटा इनकम है भारत में वो है गोवा स्टेट का। सो, ये हम लोगों ने कुछ इन्फॉर्मेशन देखा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं इसके एक्सटेंट में। अभी हम लोगों ने देखा हमारा ये हरियाणा का मैप है, ये इस तरह से यदि हम लोग इसको ड्रॉ करें तो हरियाणा कुछ इस तरह से अपना दिखेगा। तो हम लोग देखते हैं कि हरियाणा जो है किन किन स्टेट से टच करता है। सबसे पहले हिमाचल प्रदेश आता है। हिमाचल प्रदेश से तीन जिले अपने लगते हैं, पंचकूला, अंबाला और यमुनानगर। दूसरा जो है उत्तराखंड आता है। उत्तराखंड से केवल एक जिला लगता है, यमुनानगर। यस, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल कर लें कि उत्तराखंड से हरियाणा लगता है और हरियाणा का जो अपना यमुनानगर है वो उत्तराखंड से लगता है। अब इस पर कोई बात ही नहीं करनी है, उत्तराखंड बिल्कुल लगता है, ओके, कोई कंफ्यूजन नहीं है। फिर उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से छह जिले लगते हैं, यमुनानगर, करनाल, पानीपत, सोनीपत, फरीदाबाद और पलवल। फाइनली पलवल नीचे में आ जाएंगे यहाँ पर। फिर आता है अपना राजस्थान, ये वाला प्रोपोर्शन। राजस्थान से सात जिले लगते हैं और इसका जो एरिया, ये बाउंड्री जो है अपना राजस्थान का, वो लगभग बारह सौ बासठ किलोमीटर और ये सबसे लॉन्गेस्ट है। और सबसे कम जो है यमुनानगर का बाउंड्री, ये उत्तराखंड का जो बाउंड्री है अपने हरियाणा से लगभग बारह किलोमीटर के आसपास है यमुनानगर के साथ। तो सबसे कम जो है उत्तराखंड के साथ और सबसे ज़्यादा जो है हमारा बाउंड्री राजस्थान के साथ लगता है बारह सौ बासठ किलोमीटर और सात जिले लगते हैं इससे, सिरसा, फतेहाबाद, सिरसा ऊपर में फतेहाबाद, फिर हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और मेवात। ओके, तो ये सात जिले लग गए। और फिर फाइनली जो है ये पंजाब, यहाँ से लेकर यहाँ तक पंजाब। तो ऊपर से स्टार्ट करते हैं, सात जिले पंजाब से लगते हैं, पंचकूला, अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, जींद, फतेहाबाद और ये सिरसा। तो ये सात जिले लग गए। तो हमारे हरियाणा से कितने स्टेट बाउंड्री शेयर करते हैं? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और पंजाब, यानी कि एक दो तीन चार, राजस्थान चार और पांच पंजाब, पांच स्टेट जो है वो हिमाचल प्रदेश से बाउंड्री शेयर करते हैं। और एक जो है अपना फाइनल दिल्ली, और दिल्ली से जो हमारे स्टेट, हमारे जिले लगते हैं हरियाणा के, वो है सोनीपत, झज्जर, गुरुग्राम और फरीदाबाद। क्वेश्चन पूछा जाता है कि दिल्ली से कितने जिले हरियाणा के लगते हैं? सो सोनीपत, झज्जर, गुरुग्राम, फरीदाबाद, चार जिले लगते हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं है। ओके, दादरी और रोहतक जो है, दादरी और रोहतक जो है ये ऐसे दो जिले हैं अपने बाईस जिले में जो किसी स्टेट से नहीं लगते हैं, क्योंकि ये हरियाणा के ही जिलों से लगते हैं, ये किसी स्टेट से नहीं लगते हैं। दो जिले दादरी और रोहतक, और जो बीस जो जिले हैं वो किसी ना किसी स्टेट या यूटीज से लगते हैं। तो यदि हमसे पूछा जाए कि हरियाणा के कितने जिले, कितने हरियाणा जो है सबसे ऐसे पहले पूछा जाएगा कि हरियाणा जो है कितने स्टेट से बाउंड्री शेयर करता है, तो पांच स्टेट से। हरियाणा कितने स्टेट और यूनियन टेरिटरी से बाउंड्री शेयर करता है, तो सात हो जाएंगे, क्योंकि पांच स्टेट और दो यूनियन टेरिटरी, पहला दिल्ली और दूसरा अपना यहाँ पर पंचकुला के पास जो है छत्तीसगढ़। ओके, तो ये छत्तीसगढ़ को नहीं भूलना है, छत्तीसगढ़ हमारे पास भी है और पंजाब के पास भी है। तो छत्तीसगढ़ और दिल्ली जो है दो यूनियन टेरिटरी जो है हरियाणा से टच करते हैं। और दूसरा कॉन्सेप्ट हमने ये सीखा कि हरियाणा के दो जिले हैं, दादरी और रोहतक, ये किसी स्टेट के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं। जींद हमारा एक ऐसा जिला है जो सबसे ज्यादा जिला को शेयर करता है। जींद एक जिला हो गया, अब इससे जो कनेक्टेड जिला है वो सात जिले हैं, और वो कौन-कौन से हैं? जींद यहाँ पर है, कैथल, करनाल, पानीपत, सोनीपत, रोहतक, हिसार और फतेहाबाद। ये सातों जिले जो है ना ये बाउंड्री करते हैं जींद से। तो ये कॉन्सेप्ट था एक। सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और मेवात हमने देखा कि राजस्थान के साथ ये टच करते हैं। दूसरा कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा कि रोहतक और चरखी दादरी जो है not to touch any state, ये किसी भी स्टेट से नहीं टच करते हैं। और जींद जो है अपना सात डिस्ट्रिक्ट से टच करता है। और अभी हम लोगों ने देखा कि वो कौन-कौन से जिले हैं। तो ये नेक्स्ट कॉन्सेप्ट था अपना पूरा, अभी बाउंड्री वाला हम लोग देख रहे हैं। <clears throat> नेक्स्ट आ जाते हैं, चूंकि एनसीआर जो है हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि national capital region. National capital region का जो एरिया है पचपन हज़ार एट्टी थ्री किलोमीटर स्क्वायर है, जिसमें कि एनसीटी दिल्ली आता है, नेशनल कैपिटल टेरिटरी दिल्ली, इसको फुल फॉर्म कहेंगे। इसका एक हज़ार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर है। और सबसे बड़ा जो अपना शेयर रखता है वो हरियाणा रखता है, पच्चीस हज़ार तीन सौ सत्ताईस kilometre square Haryana area share करता है नेशनल कैपिटल रीजन के साथ। देखिए नेशनल कैपिटल रीजन बड़ा हो गया, नेशनल कैपिटल रीजन में चार लोग हैं, एक है एनसीटी दिल्ली, एक है अपना हरियाणा, एक है उत्तर प्रदेश और एक है राजस्थान। ये चार लोगों से मिलकर बना है एनसीआर। ओके, सो एनसीआर का एरिया अभी जस्ट हम लोगों ने देखा कि पचपन हज़ार eighty three kilometre square, NCT का हमने देख लिया, हरियाणा का देख लिया, उत्तर प्रदेश का चौदह हज़ार आठ सौ छब्बीस किलोमीटर स्क्वायर, राजस्थान जो है तेरह हज़ार चार सौ सैंतालीस किलोमीटर स्क्वायर। और हरियाणा के जो हैं अपने चौदह जिले जो हैं वो लगते हैं एनसीआर में, भिवानी, चरखी दादरी, फरीदाबाद, गुरुग्राम, झज्जर, रेवाड़ी, रोहतक, जींद, करनाल, महेंद्रगढ़, नूह यानी कि मेवात जिसको कहते हैं, पलवल, पानीपत और सोनीपत। राजस्थान के दो जिले लगते हैं, अलवर और भरतपुर। उत्तर प्रदेश के आठ जिले लगते हैं, बागपत, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, हापुड़, मेरठ, मुजफ्फरनगर और शामली। तो ये अपने एनसीआर का कॉन्सेप्ट हो गया। अब हम लोग सेंसस देखते हैं। सेंसस 2011 के बारे में हम लोग बात करेंगे। उससे पहले हम लोग, चूंकि हमारा हरियाणा 1966 से स्टार्ट हुआ था, तो सबसे पहला जो हमारा सेंसस होगा हरियाणा जिला का वो 1971 में होगा। उस समय हम लोग एक करोड़ thirty six thousand four hundred thirty one लोग थे, जिसमें कि मेल और फीमेल दोनों इंक्लूड थी। 81 में हम लोग एक लाख उनतीस, एक करोड़ उनतीस हजार हो गए। 91 में हम लोग एक करोड़ सिक्सटी फोर थाउजेंड हो गए। 2001 में हम लोग दो करोड़ ग्यारह हजार हो गए और 2011 में दो करोड़ fifty three thousand fifty one, sorry, two crore fifty three lakhs fifty one thousand four hundred sixty two हो गए। और हमारा जो ग्रोथ रेट था वो उन्नीस दशमलव नौ एक प्रतिशत था। ग्रोथ जो है ये डिकेडल ग्रोथ मेजर किया जाता है, डिकेडल ग्रोथ। और डिकेडल ग्रोथ का मतलब हो गया कि 10 सालों में हम लोगों ने 2001 से 2011 के बीच में कितना ग्रोथ किया पॉपुलेशन में, उन्नीस दशमलव नौ एक परसेंट, जो कि हमारा दो करोड़ फिफ्टी थ्री थाउजेंड, ये fifty three lakhs fifty one thousand four hundred sixty two है। सेंसस 2011 में सबसे ज़्यादा हिंदू 87.46% है, फिर इस्लाम यानी कि मुस्लिम की संख्या है 7.03%, फिर सिख आते हैं 4.91%, 4.9, जैन 0.21%, क्रिश्चियन 0.20% और बुद्धिस्ट जो है 0.03%। तो यह रिलीजियस डेटा हो गया। अब टोटल पॉपुलेशन अभी जस्ट हम लोगों ने देखा कि दो करोड़ fifty three lakhs fifty one thousand four hundred sixty two है अभी हम लोग 2011 के अकॉर्डिंग। और यह जो है भारत में 18वां स्थान रखता है जनसंख्या में। जनसंख्या में जो सबसे पहला स्थान रखता है वो उत्तर प्रदेश का है, हम लोग जानते हैं। सेकेंड में महाराष्ट्र है और थर्ड में बिहार है। तो उसी तरह से हमारा जो हरियाणा का स्थान है वो 18वां स्थान होगा, दो करोड़ fifty three lakhs fifty one thousand four hundred sixty two, four hundred sixty two को लेकर, जिनमें कि फीमेल जो है एक करोड़, सॉरी, मेल जो है एक करोड़ चौंतीस lakh ninety four thousand seven hundred thirty four है और फीमेल जो है वन करोड़ अठारह लाख छप्पन हजार सात सौ अट्ठाईस। ये पुरुष हो गए, ये महिलाएं की संख्या हो गई। और रूरल में क्या है, टोटल पॉपुलेशन अभी जस्ट हम लोगों ने देखा कि दो करोड़ फिफ्टी थ्री लाख है। तो इसको यदि रूरल और अर्बन में हम लोग डिवाइड कर दें तो रूरल पॉपुलेशन है एक करोड़ पैंसठ हजार पैंसठ लाख नौ हजार थ्री हंड्रेड फिफ्टी नाइन और यह जो है यदि परसेंट में इसको निकाले तो पैंसठ दशमलव एक दो परसेंट हो जाता है। अर्बन में एट्टी एट लाख लोग रहते हैं अर्बन एरिया में, और अर्बन का यदि परसेंटेज निकालें तो सिंपल सी बात है hundred minus sixty five point one two कर देंगे तो चौंतीस पॉइंट एट एट परसेंट आ जाएगा। और भारत का जो भारत का जो अभी अर्बन पॉपुलेशन है वो लगभग इकतीस दशमलव वन सिक्स परसेंट के आसपास है, इकतीस दशमलव वन सिक्स परसेंट, अर्थात कि जो हमारा हरियाणा है वो अर्बनाइज्ड है ऑल इंडिया के रिस्पेक्ट में। ये इंडिया का अर्बन डेटा था। डेंसिटी जो है हमारा हरियाणा का वो 573 पर पर्सन पर स्क्वायर किलोमीटर, यानी कि हर एक एक स्क्वायर किलोमीटर में हमारे झार ये हमारे हरियाणा के जो लोग हैं वो 563 रखेंगे और यह जो है स्थान दसवां होगा। जैसे कि डेंसिटी में जो सबसे पहला जो डेंसिटी है भारत का वो है बिहार स्टेट का, जिसका कि डेंसिटी है 1106 पर किलोमीटर स्क्वायर, यानी कि इतना पर्सन 573 पर्सन होंगे हमारे। और मैक्सिमम जो है फरीदाबाद में ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया और मिनिमम सिरसा में है। और हमने ये भी देखा कि सिरसा जो है अपना सबसे लार्जेस्ट एरिया रखता है, फरीदाबाद सबसे कम रखता है। ग्रोथ रेट अभी जस्ट हम लोगों ने देखा कि उन्नीस दशमलव नौ वन परसेंट हुआ था और इंडिया का ग्रोथ रेट जो था सत्रह पॉइंट सिक्स फोर था। ये 2011 का डेटा दिखा रहे हैं हम लोग। और हमारे हरियाणा में जो ग्रोथ रेट जा ग्रोथ रेट जो था वो सबसे ज़्यादा गुरुग्राम में हुआ था, सबसे कम झज्जर में हुआ था। रूरल ग्रोथ जो था 9.85 परसेंट था, अर्बन ग्रोथ 44.59 परसेंट था। तो ये डेटा अपना रहा। फिर लिटरेसी रेट देखते हैं। लिटरेसी रेट जो है अपना पचहत्तर पॉइंट सिक्स परसेंट है, जिसमें कि मेल जो लिटरेसी रेट है 84.06 परसेंट, फीमेल जो लिटरेसी है 65.94 परसेंट है। और इसका अंतर भी निकाल सकते हैं हम लोग, माइनस करके 84 से 65 माइनस कर लीजिए। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि मेल और फीमेल का अंतराल कितना है लिटरेसी रेट में। सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम लिटरेसी रेट है गुरुग्राम और पंचकूला में है, मिनिमम मेवात और फतेहाबाद में है। सेक्स रेशियो 879 जो है, और ये इंडिया में लिस्ट है, सेक्स रेशियो में सबसे ज़्यादा जो सेक्स रेशियो है वो केरला का है, जहां पर कि वन हज-, एक हज़ार चौरासी जो फीमेल हैं वो वन थाउजेंड, अ, मेल पर हैं। तो हमारी जो सेक्स रेशियो है वो 879 फीमेल्स ही हैं 1000 मेल पर, ये इसको शो करता है। और मैक्सिमम जो है मेवात 907 है, फतेहाबाद फिर है जिसको गुलाबी शहर कहते हैं, और मिनिमम जो है गुरुग्राम और सोनीपत में है। यह बढ़ते हुए क्रम में सबसे कम गुरुग्राम फिर Sonipat. District with highest percentage of urbanisation, सबसे ज्यादा अर्बनाइजेशन फरीदाबाद में है, गुरुग्राम में है, फिर, फिर पंचकूला में है। और district with highest percent of rural, जहां पर सबसे ज्यादा ग्रामीण क्षेत्र है वो मेवात में है, फिर महेंद्रगढ़ में है और फिर फतेहाबाद में है। Lowest percentage of urban population, सबसे कम जो शहरी पॉपुलेशन है वो मेवात में है। और lowest percentage of rural population यानी कि सबसे कम जो है रूरल पॉपुलेशन यानी कि ग्रामीण पॉपुलेशन कहाँ है तो वो फरीदाबाद में है। सो ये कुछ डेटा हम लोगों ने देखा। फिर लोकसभा और राज्यसभा के बारे में देखते हैं। हमारे पास 10 सीटें हैं लोकसभा की, जिसमें से कि 2 जो रिजर्व हैं शेड्यूल कास्ट की, अंबाला और सिरसा की जो कंस्टिट्यूएंसी है वो शेड्यूल कास्ट के लिए रिजर्व हैं। राज्यसभा की पाँच सीटें हैं, विधानसभा की नब्बे सीटें हैं और सत्रह जिसमें कि शेड्यूल कास्ट के लिए रिजर्व है। यूनिकैमरल हमारा विधानसभा है। शेड्यूल कास्ट जो है अपने हरियाणा में बीस पॉइंट वन सेवन परसेंट रखते हैं टोटल पॉपुलेशन का, ये भी देख लेते हैं। और कुछ हम लोग इंपॉर्टेंस देखते हैं कि किस नाम से हम लोग जानते हैं अपने जिलों को। गेटवे ऑफ हरियाणा महेंद्रगढ़ को कहते हैं, सिटी ऑफ पार्क कुरुक्षेत्र को कहते हैं, ब्रॉन्ज सिटी रेवाड़ी को कहते हैं, हार्ट ऑफ हरियाणा जींद को कहते हैं, पेरिस ऑफ हरियाणा करनाल को कहते हैं, साइबर सिटी गुरुग्राम को कहते हैं, पेपर सिटी यमुनानगर को कहते हैं, पिंक सिटी फतेहाबाद को कहते हैं, सिटी ऑफ मार्टायर्स यानी कि शहीदों का शहर झज्जर को कहते हैं, ट्राई सिटी पंचकूला चंडीगढ़ और मोहाली को मिलाकर ट्राई सिटी बनता है, शुगर सिटी पलवल और रोहतक को कहते हैं, टेक्सटाइल सिटी सिटी ऑफ या सिटी ऑफ वीवर इसको कहते हैं, पानीपत यानी कि जो बुनकर हैं, वीवर का मतलब बुनकर होता है जो कि टेक्सटाइल वगैरह बुनते हैं, वो पानीपत में रहते हैं काफ़ी, सो इसीलिए उसे सिटी ऑफ वीवर या टेक्सटाइल सिटी कहते हैं। कॉटन सिटी पलवल को कहते हैं, नैनो सिटी पंचकूला को कहते हैं, मैग्नेट सिटी या स्टील सिटी हिसार को कहते हैं, साइंस सिटी या ट्विन सिटी अंबाला को कहते हैं, काशी ऑफ हरियाणा या सिटी ऑफ टेम्पल भिवानी को कहते हैं, या छोटी काशी, इसको छोटी काशी भी कहते हैं, क्योंकि काशी तो अपना बनारस में है ना, उत्तर प्रदेश में, वो तो बड़ा काशी होगा ना, शंकर जी का जो जगह है, लेकिन अपने भिवानी में भी टेम्पल्स के चलते काशी ऑफ हरियाणा कहते हैं भिवानी जिला को। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट जो अपना डेटा है नेमिंग ऑफ डिस्ट्रिक्ट, हम लोग देखते हैं कि हमने अपने डिस्ट्रिक्ट को कैसे नेमिंग किया है। Fatehabad after the name of son of Firoz Shah Tughlaq, Fateh Khan के नाम पर फतेहाबाद पड़ा है। भिवानी भिवानी देवी के नाम पर, Rewari after the name of daughter of king Ravet name Revati जो था उनके नाम पर रेवाड़ी पड़ा है। जींद जयंती देवी टेम्पल, चरखी दादरी जहाँ इसलिए पड़ा है कि लेक दादर है वहाँ पे, करनाल कर्ण के नाम पे पड़ा है, कर्ण महाभारत के जो पात्र है। महेंद्रगढ़ जो है जो पटियाला किंग राजा महेंद्र प्रताप के नाम पर पड़ा है। कुरुक्षेत्र कुरु एंसेस्टर के पर नाम पर पड़ा है। यमुना नगर यमुना रिवर के, अंबाला गॉडिस भवानी अंबा है। पलवल जो है ये पलवासुर है, P A L W A S U R, Palwasur एक दैत्य था, डेमन था, जिसके नाम पर पलवल पड़ा है। सोनीपत श्रवण कुमार के नाम पर, पानीपत ऋषि पाणिनि, और पाणिनि का जो जन्म था ये पाटलिपुत्रा में हुआ था, हमारे हरियाणा में पाणिनि का जन्म नहीं हुआ था, जिन्होंने कि पाणिनि ने ही अष्ट अध्याय जो कि संस्कृत का व्याकरण है उसे लिखा था। Rohtak son of queen Taravati name रो, रोहितास, फरीदाबाद शेख फरीद के नाम पर पड़ा है।
ने फाइनली हम लोग ये देखते हैं कि हरियाणा के जो फर्स्ट थे वो कौन-कौन थे। फर्स्ट सीएम जो है भगवत दयाल शर्मा है। फर्स्ट इलेक्शन जो हरियाणा में होगा 1967 में होगा और यह फोर्थ लोकसभा, ये लोकसभा का ये इलेक्शन था और मेजोरिटी उस समय जो जीती थी वो इंडियन नेशनल कांग्रेस जीती थी। First speaker in Haryana assembly में बीरेंद्र सिंह थे और फर्स्ट स्पीकर ऑफ वीमेन जो हमारी बनी थी वो सन्नो देवी बनी थी। और सन्नो देवी केवल हरियाणा की नहीं भारत की ही सबसे पहली स्पीकर बनने वाली फीमेल में थी। फर्स्ट जो साहित्य अकादमी अवार्ड विनर थे हरियाणा के वो विष्णु प्रभाकर थे। फर्स्ट हरियाणवी फिल्म जो था वो हरफुल सिंह जाट जुलानी है। फर्स्ट हरियाणवी फिल्म जिसको कि राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था वो है Pagdi the honour. Tamil second language 1969 में बना था, उस समय बंसीलाल की सरकार थी। Haryana official languages act enacted 1969, this repealed Punjab official language act 1960। हमारे पास चूंकि हम लोग पंजाब से अलग हुए थे तो पंजाब ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1960 तक चलता आ रहा था, लेकिन फिर हमने हरियाणा ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट लाया 1969 में, तो ये क्या हो गया, खत्म हो गया। तो हरियाणा ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट कब आया था, 1969 में आया था, तो ये डेटा देख लेना होगा अपने को। नेक्स्ट देखते हैं कि हरियाणा के जो सी, सीएम थे वो कैसे स्टार्ट होते हैं। सबसे पहले भजन लाल बिश्नोई जो है ये लॉन्गेस्ट टर्म है। पहला हम लोगों ने देखा कि भगवती शर्मा है, ये जो भगवत दयाल शर्मा है फर्स्ट जो है, सॉरी भगवत दयाल शर्मा है, और सबसे जो लॉन्गेस्ट टाइम पीरियड रहते हैं सीएम वो बनते हैं भजन लाल बिश्नोई, जो कि 11 साल 10 महीने रहते हैं। और ये पूरा यदि दिन में इसे कन्वर्ट किया जाए तो 4317 दिन हो जाता है। फिर बंसीलाल आते हैं, इनका भी जो 4268 डेज रहते हैं ये ऑफिस में। फिर देवीलाल आते हैं फिफ्थ सीएम, और ट्वाइस डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी ये बनते हैं अंडर पहली बार वीपी सिंह के शासनकाल में जब वीपी सिंह प्रधानमंत्री थे, फिर चंद्रशेखर जब प्रधानमंत्री थे उस समय भी ये वाइस प्रेसिडेंट या जिसको कि deputy president sorry deputy prime minister कहते हैं, तो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर दो बार देवीलाल बने हैं वीपी सिंह के शासनकाल में और चंद्रशेखर के काल में। इसको क्लियर कर लेंगे आप। भगवत दयाल शर्मा जो है फर्स्ट सीएम है, राव बहादुर बीरेंद्र राव जो है वो सेकंड, और प्रेसिडेंट रूल पहली बार लग जाता है 20 नवंबर 1967 से 1968 तक चलता है। हमारे हरियाणा में 3 बार प्रेसिडेंट रूल लग चुका है। फिर हम लोग देखते हैं गवर्नर ऑफ हरियाणा। सबसे पहले जो गवर्नर थे वो थे Dharm Birla, B N Chakravarti second, third में रंजीत सिंह नरवाल थे, और अभी एटीन्थ हमारे गवर्नर बन गए हैं बंडारू दत्तात्रेय। तो ये अपना गवर्नर वाला हो गया। फेमस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देख लेते हैं हरियाणा में। भिंडवास जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है झज्जर में है, इस तरह से आप देख लीजिए। तो ये अपना टोटल कुछ इन्फॉर्मेशन हुआ हरियाणा का। और भी हम देखते हैं कि कौन सा और इन्फॉर्मेशन हो सकता है जिसको कि अगले वीडियो में डाल देंगे। So thanks and take care.